हलो प्रेवर्स डेली ही टिप्स में आपका स्वागत है फ्रेंग्स आज के इस फीडियो में मैं आपको बिताऊंगी सुभा सुभा दो चोब मच खसकस को गर्म दूद के साथ खाने के कमाल के फायदे जी हाँ फ्रेंग्स आज कल तो हर दिन नई नई सी बीमारीों के बारे में सुनने को मिल जाता है क्यूंकि वलत खान पान के कारण हर दूसरा इन्जाम किसी ना किसी बीमारी से सफर हो रहा है क्यूंकि आज के समय में हल्दी रहने के लिए हल्दी फूद्स और कुछ होमेमिडीस बहुत ही जरूरी हो गई है तो फ्रेंग्स ऐसे में क्यों ना डाइट में कोई ऐसी चीज ली जाए जिसे खाने के बाद बहुत सी बीमारीों से बचा जा सके जी हाँ अगर आप दूद के साथ खसकस यानि की पॉपी सीर्स लेते हैं तो आप भी कई दरहां की बीमारीों से बिच सकते हैं जी हाँ, खसकस में भरपूर मात्रा में ओमीगा 6 फैटी आसिट, प्रोटीन और बहुत सारा फैबर के अलावा भी फाइटो केमिकल्स, विटामिन B, खयामीन, कैल्शियम और मैंगेनीज पैया जाता है जो कि हमारे बॉड़ी को हिल्दी रखने में काफी हिल्ट करता है कर दीचे ताकि आपको हमारी सभी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिल सकें सबसे पहले में आपको बताऊंगी आपको किस तरह से खसकस का सेवन करना है जी हाँ, भीगी हुई खसकस हमारे सिहत के लिए बहुत ही बेनिफेशल होती है इसके लिए आप रात को सोते समय दो चमच खसकस को पानी में भीगो दीचे और सुभावट कर इस भीगी भी खसकस को पीस लीचे और पीस कर इसका पेस्ट बना लीचे पेस्ट बनने के बाद आप इसे गर्म दूद के साथ मिला कर पीचे इससे आपको काफी ही ज्यादा फाय्दा होगा अब मैं आपको बताओंगी इस खसकस वाले दूद्गो पीने के क्या-क्या फायदे होते हैं सबसे बहला है वजन घटानी में हमारी काफ़ी help करता है जी हाँ फ्रेंग्स आपको बतादें कि वजन घटानी के लिए खसकस के बीच बहुत ही फैदेबन होते हैं क्यूंकि इसमें omega 3 fatty acid होता है जो कि हमारे weight को कम करने में हमारी काफे help करता है इसके लिए आप रोजाना खसकस को दूद के साथ मिलाकर पीचिए लेकिन हाँ friends याद रखिए इस वीडियो में हमने जितनी आपको quantity बताई है आप उतनी ही लीचिए जियादा 7 ना करें friends इसका दूसरा फैदा है इसके 7 से डिप्रेशन से रहात मिलती है friends इसका तीसरा फैदा ये है कि खसकस में पायर जाने वाला opium एर्कोलाइट हमारे शरीर के सभी तरफा के दर्ड को दूर करनी में हमारी काफ़ी हैऽ 앞으로 करता है खासकर के friends इसे पीने से हमारे मजल्स पेन काफ़ी ही जल्दी कम हो जाते हैं अगर आपको मजल्स पेन हे तो आप इसे जरूर पीचिये इससे आपको काफी फैला होगा फ्रेंस इसे लंबे समय तक लेनी से सांस सम्मधी समस्याओं से आपको जल्दी ही छुटकारा मिल जाता है इसके लावा ये सरदी जुखाम को भी कम करने में आपकी काफी हेल्ट करता है इसलिए अगर आपको सरदी जुखाम है या फिर सांस से सम्मधित कोई भी बिमारी है तो आप इसका सेवन कर सकते हैं दोस्तों रात को सोने से पहले भीगी भी खसकस के पेस्ट को गरम दूद में मिला कर पीने से आनी द्रा यानी की इन सोमिया की प्रबलम से आपको काफे ही जल्दी रहात मिल जाती है और आपको रात कैसे में अच्छी निन भी आती है इसलिए अगर आपको इन सोमिया की प्रबलम है तो आप इसे जरूर पीजिए इसका नेक्स्ट वाला फाइदा ये है कि ये कप्स की प्रबलम को दूर करता है जी हाँ फ्रेंड्स खसकस में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो कि आपको कप्स की प्रबलम से निजा दिलाता है ये पाचन सम्मंदी हर समस्या से भी आपको निजा दिला देता है और बहदर डाइडिशन में आपकी काफी ही ज्यादा हर्प करता है दोस्तों Blood Pressure को करता है Control जी हाँ इसमें पाया जानी वाला Potassium आपके Blood Pressure को Control करने में आपकी काफी हर्प करता है इसलिए अगर आपको BP की समस्या है तो आप इसका सेवन्स जरूर करें दोस्तों, खसकस वाले दूद को पिनी से किड्नी स्चोन को बनने से रुखता है जी हाँ, खसकस में मौझूद अलकलाइट, शरीर में मौझूद एक्स्ट्रा कैल्शियम को सोग करके किड्नी में स्चोन को बनने से रुखता है अगर आपको किड्नी स्चोन के प्रॉबलम है तो आप इसका सेवन्स जरूर करें खसकस वाले दूद पीने से एनीमिया की प्रॉबलम दूर हो जाती है जी हाँ, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में आईरन पाया जाता है जो कि आपको एनीमिया से बचाता है तो फ्रेंग्स, अगर आपको भी हून की कमी हो गई है तो आप भी खसकस वाले दूद का सेवन्स जरूर करें इसका सबसे लास्ट वाला फैदा ये है कि ये हमारे दान्तों को बनाता है मजबूत जी हाँ, खसकस में भरपूर मात्रा में पास्परस पाया जाता है जो कि हमारे मसूरों से रिलेटेट हर प्रॉबलम को दूर करता है जी हाँ, साथ ही हमारे दान्तों को भी मस्बूत यानि की strong मनाता है अगर आपको भी दान्त या फिर मसूरे से related कोई भी problem है तो आप इसका seven जरूर करें इससे आपको फैदा जरूर होगा तो friends, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया है सुभा सुभा दो जो मच खसकस को गर्म दूद के साथ खाने के कमाल के फैदे आप इसका seven करें और अपने आपको healthy रखें If you like this video, give a thumbs up, comment us in the comment box and make sure to subscribe to daily health tips Friends, I will be back again with more new interesting topics Till then, take care, enjoy and keep watching our upcoming videos Thanks for watching, bye